हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आज मैं आपके लिए रीडिंग लेकर आई हूँ थर्ड पार्टी और आपके पर्सन के बीच क्या चल रहा है। कल मैं वीडियो अपलोड नहीं कर पाई थी, थोड़ा बिजी थी और आज भी सुबह से काफ़ी बिजी थी और थोड़ी मेरी हेल्थ भी ठीक नहीं थी इसी वजह से, ठीक है। और अभी मैं बना रही हूँ, तुरंत आपके पास पहुंच जाएगी, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं कि आपके पर्सन और थर्ड पार्टी के बीच क्या चल रहा है। सबसे पहले आप मेरे व्यूवर्स के लिए गाइडेंस, क्योंकि काफ़ी टाइम से चेक नहीं किया है इसीलिए, ठीक है। चलिए देख लेते हैं क्या गाइडेंस है। आस्क फॉर हेल्प। देखिए एंजल्स आपको कह रहे हैं कि अगर आपको मदद की जरूरत है किसी भी काम को लेकर के, चाहे आप रिलेशनशिप के लिए सोच रही हैं, चाहे किसी भी काम को लेकर के अगर आपको हेल्प चाहिए तो एंजल्स आपके आसपास है। अर्थ एंजल्स आपको हेल्प प्रोवाइड करने के लिए रेडी हैं, ठीक है। यहाँ पर ये कहा जा रहा है। नेक्स्ट हमारे पास है फेरी स्पॉटिंग। इस टाइम जो है आपको एंजल से कनेक्ट होना चाहिए। यहाँ पर ये कहा जा रहा है कि उनके ऊपर ट्रस्ट भी करें, जो भी वो आपको साइन दिखा रहे हैं, जो भी आपको विजन सिंक्रोनिसिटी दिखती होगी तो उसके ऊपर थोड़ा सा ट्रस्ट करना सीखिए, क्योंकि आप ट्रस्ट नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है। आप जो सोच रहे हैं ना उसके अपोजिट सच है। आप जो सोच रहे हैं, यानी कि जो आपको जो विजन दिखाई दे रही है ना उसके ऊपर आप ट्रस्ट नहीं कर पा रही हैं और आप उल्टा ही सोच रहे हैं, ठीक है। आपको थोड़ा सा ट्रस्ट करने की जरूरत है एंजल्स के ऊपर। नेक्स्ट हमारे पास है कम टुगेदर। देखिए आपके सोलमेट, या तो आप ट्विन फ्लेम जर्नी पर हो सकते हैं क्योंकि बटरफ्लाई भी दिखाई दे रही है, और या फिर आप सोलमेट हैं। तो यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है गाइस कि आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि किस्मत आपके दरवाजे पर दस्तक दे चुकी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं दरवाजा बंद है और यहाँ पर जो है मधुमक्खी है, यानी कहने का मतलब है कि आसपास ही सब कुछ आपके आसपास हो रहा है लेकिन आपको नजर नहीं आ रहा है। जो भी चेंजेस आपकी लाइफ में हो रहे हैं वो आपके आसपास हो रहे हैं। यहाँ पर देखिए कमल का फूल भी दिखाई दे रहा है, आपकी लाइफ में अबंडेंस आएगी। मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है गाइस कि अभी आपकी लाइफ में बहुत खुशियां आने वाली हैं, लेकिन आप ट्रस्ट नहीं कर पा रहे। यहाँ पर भी कमल का फूल है, आपकी लाइफ में पैसा भी आएगा, आपका पार्टनर भी आएगा। देखिए यहाँ पर बटरफ्लाई है, यहाँ पर जो है कमल का फूल है और यहाँ पर एंजल्स हैं, ठीक है। कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि आपको यहाँ पर कुछ लोगों को घर भी मिल सकता है और कुछ लोगों को यहाँ पर फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा अबंडेंस मिलने वाली है। यहाँ पर आपके सोलमेट आपको मिलेंगे, ठीक है। और मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है गाइस कि यूनिवर्स अपना काम कर रहा है एंड एंजल्स आपको सपोर्ट करने के लिए तैयार रहते हैं हर टाइम। और यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है कि आप कोई काम करना चाहते हैं तो आप जो है किसी से हेल्प भी ले सकते हैं। यहाँ पर ऐसा मुझे दिखाई दे रहा है। अगर कोई आप जॉब करना चाहते हैं तो आप अपने फ्रेंड से हेल्प ले सकते हैं। यहाँ पर आपको ऐसा लगता है कि मेरे सारे दरवाजे बंद हो गए हैं, ऐसा नहीं है, यूनिवर्स आपके साथ में है। थोड़ा सा ट्रस्ट करने की कोशिश कीजिए, ठीक है। नेक्स्ट हम देखें तो यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है गो आउटसाइड। थोड़ा सा आपको अपनी हेल्थ पर भी ध्यान देने की जरूरत है। यूनिवर्स यहाँ पर ये दिखाना चाह रहा है कि आपको थोड़ा सा बाहर जाना चाहिए, ठीक है।
नेचर से कनेक्ट होना चाहिए तो आपको थोड़ा सा अच्छा फील होगा। आपको अपने घर से थोड़ा सा बाहर नेचर से कनेक्ट होना चाहिए, थोड़ा ग्राउंड वगैरह में जाना चाहिए, थोड़ा सा गार्डन वगैरह में जाना चाहिए ताकि आपको खुशी मिले और आपकी हेल्थ भी ठीक हो। थोड़ा सा वॉक वगैरह करिए, ठीक है, एक्सरसाइज वगैरह करिए, अपनी हेल्थ पर ध्यान दीजिए। आपकी बॉडी आपसे मदद मांग रही है कि आप मुझे देखिए, आप शायद जो है इसको बहुत ज़्यादा तवज्जो नहीं दे रहे हैं, इसलिए आपको अपनी हेल्थ पर ध्यान देने की जरूरत है। यहाँ पर यूनिवर्स ये कह रहा है, ठीक है। और अपने ड्रेसिंग सेंस पर भी थोड़ा ध्यान दीजिए, सेल्फ लव में आइए। यहाँ पर ये भी मैसेज मिल रहा है मुझे, थोड़ा सा आप अपने ऊपर ध्यान दीजिए, किसी और के ऊपर से ध्यान हटा करके, यानी कि अपने पार्टनर के ऊपर से और फैमिली के ऊपर से ध्यान हटा करके थोड़ा सा अपने ऊपर ध्यान दीजिए। माध्यम देखिए, आपको कोई काम करने के लिए यहाँ पर स्पेशल भेजा गया है। आप स्टार सीड हो सकती हैं, एम्पैथ हो सकती हैं, आप कोई जो है मोटिवेशनल स्पीकर हो सकती हैं, आप काउंसलर हो सकती हैं, आप कोई रेकी हीलर हो सकती हैं। यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है गाइस कि आपको यूनिवर्स ने चुना है, किसी काम के लिए चुना है। सिर्फ आपको खाना पीना और हस्बैंड या वाइफ के बारे में सोचने के लिए नहीं भेजा है यहाँ पर यूनिवर्स ने। आपको कोई काम सौंपा है, स्पेशल काम सौंपा है कि आप उस काम को करके ही आएंगे। इसी वजह से शायद आपके पार्टनर आपसे बार बार दूर होते होंगे, क्योंकि आपकी लाइफ में उनसे कोई प्रॉब्लम आती होगी, जैसे आप उनको ज़्यादा टाइम देते होंगे, उनको इंपॉर्टेंस देते होंगे, घर परिवार को ज़्यादा देते होंगे इंपॉर्टेंस। यहाँ पर यूनिवर्स ये कह रहा है कि आप जो है उनका काम करने के लिए आए, पृथ्वी पर कुछ जो है आपको ज्ञान देना है लोगों को। यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आप ज्ञान देने के लिए आए हैं। आपको आपका सोल का पर्पस जानना चाहिए। अगर आप कुछ मेरे व्यूअर्स को शायद पता भी है कि आपका सोल का पर्पस क्या है, और अगर नहीं पता है तो आप मेडिटेशन करिए और यूनिवर्स से कनेक्ट होने की कोशिश कीजिए और पूछिए कि आपके सोल का पर्पस क्या है। यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है गाइस कि आपको थोड़ा सा नेचर को भी प्रोटेक्ट करने की जरूरत है, ठीक है। और लोगों को मार्गदर्शन दीजिए, लोगों को दिशा दिखाइए कि किस तरह से बुरी से बुरी परिस्थिति से पार पाया जा सकता है, किस किस तरह से लोग जो है बुरी से बुरी सिचुएशन से बाहर निकल सकें, इस तरह से आप उनको गाइड करिए। यहाँ पर यूनिवर्स ये भी कह रहे हैं, ठीक है। आपका ये सोल का पर्पस है कि लोगों को आप मार्गदर्शन दीजिए कि किस तरह से जो है वो आगे बढ़े, ठीक है। यहाँ पर मुझे ये दिखाई दे रहे हैं। आप ये सोचते हैं कि मैं तो सारे दिन काम ही करता रहता हूँ, सारे दिन काम ही करता रहता हूँ, तो कर्म करना बहुत जरूरी है, ठीक है। ये सजा नहीं है, इसको सजा समझ करके काम ना करें, ठीक है। आप कभी कभी दुखी होकर के बोलते होंगे मेरे ही गले पड़ गए सब कुछ, मेरे को ही सारी जिम्मेवारी उठानी पड़ती है, मेरे को ये सब कुछ करना पड़ता है, मेरे पार्टनर को कुछ नहीं करना पड़ता है, चाहे आपके पार्टनर मेल फीमेल कोई भी हो सकती है। यहाँ पर यूनिवर्स ये कह रहा है कि काम करना कोई सजा नहीं है, ठीक है।
चलिए और देखते हैं आपके लिए क्या मैसेज आ रहा है। बहुत ही अच्छे मैसेज यहाँ पर मुझे मिल रहे हैं गाइस। चलिए और देख लेते हैं कि आपके लिए और क्या मैसेज आ रहा है, और इन मैसेज पर अमल भी एक किया करें अगर आपको मेरी रीडिंग रेजोनेट होती है तो, ठीक है। देखिए आपको यूनिवर्स ने कोई गिफ्ट देकर भेजा है, स्पेशल गिफ्ट। आपकी इंट्यूशन काफी स्ट्रांग होगी, आप कोई टैरो कार्ड रीडर बन सकती हैं, आप कोई एस्ट्रोलॉजर बन सकती हैं, आप कोई जो है टीचर बन सकते हैं, आप कोई डॉक्टर बन सकते हैं, आप कोई नर्स बन सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है गाइस कि आपको कोई स्पेशल गिफ्ट दिया है, कोई रेकी हीलर बन सकती है, काउंसलर बन सकती है। मैंने बताया ना आपको कि आपको कोई ऐसा गिफ्ट यूनिवर्स ने देकर भेजा है, उसका इस्तेमाल करिए, लोगों के लिए आप इंस्पिरेशन बनिए, लोगों को आप जो है इंस्पायर करिए और प्यार आपको जरूर मिलेगा, ऐसा नहीं है कि नहीं मिलेगा, ठीक है, ऐसा भी कहा जा रहा है। नेक्स्ट हमारे पास है प्रेयर एंड कंटेम्पलेशन। देखिए मैंने बताया था ना कि आप एंजल से कनेक्ट होइए, यूनिवर्स से कनेक्ट होइए, यहाँ पर यही मैसेज है। देखिए आपको यहाँ पर प्रेयर्स करने चाहिए, कुछ दान पुण्य करना चाहिए, यूनिवर्स से कनेक्ट होना चाहिए, ठीक है, यानी कि आपको यूनिवर्स से प्रे करनी चाहिए और जो भी आप चाहते हैं वो आपको जरूर मिलेगा। यहाँ पर सभी कुछ आपको देने के लिए रेडी है यूनिवर्स। देखिए आपको कुछ ना कुछ तो विजन दिखाया गाइस, यहाँ पर मुझे पता चल रहा है कि कुछ ना कुछ तो विजन आपको यूनिवर्स ने दिखाया है, कुछ ना कुछ तो हिंट आपको यूनिवर्स ने दिया है, कुछ ना कुछ तो ऐसा है जो यूनिवर्स आपसे करवाना चाहता है और वो आपको पता भी है, उसका आंसर आपको पता है पहले से, लेकिन आप उसके ऊपर ट्रस्ट नहीं कर पा रही हैं, ठीक है। यहाँ पर यूनिवर्स ये कह रहा है कि ट्रस्ट करिए, ठीक है। वाह, लॉर्ड गणेशा, लॉर्ड गणेशा की ब्लेसिंग्स आपके ऊपर आ रही हैं और क्या चाहिए आपको, इनफाइनाइट अबंडेंस आपकी लाइफ में आएगी। आप सोचते होंगे कि मैं ये काम कैसे करूं, हो सकता है आपको पता है, मैंने बताया ना कि आप लोगों को पता है, कुछ मेरे व्यूअर्स को पता है कि आपको काम कर, करना क्या है, सोल का पर्पस क्या है। तो यहाँ पर यूनिवर्स ये कह रहा है कि जो भी आपके रास्ते में अगर रुकावटें आएंगी तो उनको लॉर्ड गणेशा दूर कर देंगे, ठीक है। आपको स्पिरिचुअल सपोर्ट मिलेगा और आपका कनेक्शन भी आगे बढ़ेगा, यहाँ पर यह कहा जा रहा है। मुझे यहाँ पर यह भी दिखाई दे रहा है गाइस कि मदर हीलिंग की जरूरत है आपको। <clears throat> आपकी लाइफ में मदर इश्यू भी बहुत ज्यादा होंगे, मदर हीलिंग की भी जरूरत है यहाँ पर। आपको ये वीडियो जो है मेरे चैनल से मिल जाएगा, प्लेलिस्ट से, ठीक है, मदर फादर हीलिंग का, तो वो भी आप जरूर करिए। आप किसी से एक्सपेक्टेशन ना रखें कि मुझे वो बंदा ये देगा, मुझे वो बंदा वो देगा, ठीक है। आप थोड़ा सा शांत रहने की कोशिश कीजिए और मदर फादर हीलिंग करिए। मोस्टली तो यहाँ पर मदर हीलिंग का आया है, तो वो वीडियो मेरे चैनल से आपको मिल जाएगी, आप कर सकते हैं वहां से, ठीक है। चलिए अभी हम देखते हैं कि आपके पर्सन और थर्ड पार्टी यानी कि उनके फैमिली मेंबर्स या कोई अदर पर्सन है, उनके बीच में क्या चल रहा है।
बॉटम डेक है एस ऑफ पेंटिकल्स। देखिए गाइस, यहाँ पर तो मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है गाइस कि कोई लेडी है जिसकी वजह से आपकी लाइफ में इतने ज्यादा तूफान आते हैं, इतने ज्यादा तूफान आते हैं, क्योंकि टावर का कार्ड है, देखिए इतने ज्यादा तूफान आते हैं कि हद से ज्यादा। आई होप आपको कार्ड दिख रहे होंगे। यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है गाइस कि आपकी लाइफ में कोई लेडी है जो आपके रिलेशनशिप को तबाह करने के लिए तुली हुई है। मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है गाइस कि यहाँ पर कि यहाँ पे कुछ लोगों के लिए तो अदर पर्सन भी है, यहाँ पर कुछ लोगों के लिए मदर फादर का भी प्रॉब्लम है, ठीक है। वो लोग कुछ ना कुछ तो जादू टोना करवाने के लिए आपके ऊपर सोच रहे हैं, आपके बच्चों पर और आपके ऊपर कुछ ऐसी चाल चलने वाले हैं कि आपको वो फंसाने वाले हैं। अगर आपने उनके हाथ से कुछ खा लिया या उनके पास जाकर के कुछ पी लिया या खा लिया तो मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि जादू टोना वो पूरा करवा रहे हैं। यहाँ पर वो किसी के थ्रू मिल रहे हैं, किसी लेडी के थ्रू जो है वो ये करवा रहे हैं।
आपके सास ससुर, आपसे उनको बहुत ज़्यादा जेलेसी है और आपके बच्चों से भी, क्योंकि ये नहीं चाहते कि आप और आपके बच्चे कामयाब हों और आप सुखी जीवन जिए, ऐसा नहीं चाहते, क्योंकि यहाँ पर रिवर्स में आया है, जॉय वाला, खुशी वाला रिवर्स में आया है, ठीक है। यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है गाइस कि ये लोग आपसे जेलेसी रखती हैं कि आप उनकी सेवा नहीं करती हैं, आप उनको संभालती नहीं है। हो सकता है कि आपके पार्टनर के फैमिली मेंबर्स में से किसी की तबीयत बहुत खराब हो, उनके फादर हो सकते हैं या उनकी मदर हो सकती है। और यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है गाइस कि आपको वो ऐसा देखते हैं कि आप, हो सकता है आप सोशल मीडिया से बहुत ज़्यादा कनेक्ट रहते हो, सोशल मीडिया पर आप जो है कोई, हो सकता है आपने यूट्यूब चैनल खोल रखा हो या कोई जो है इंस्टा फेसबुक पर आप व्हाट्सएप वगैरह पर ज़्यादा एक्टिव रहती हो, कोई जॉब करती हूँ। मुझे यहाँ पर ये दिखाई दे रहा है गाइस कि इन लोगों की नज़र आपके ऊपर तो है, और जो अदर पर्सन थर्ड पार्टी है ये भी नहीं चाहती कि आपकी लाइफ में कुछ बदलाव आए, ये भी नहीं चाहती कि आपकी लाइफ में सुकून मिले। हो सकता है कि आप म्यूजिशियन हो, हो सकता है कि आप कोई पेंटर हो। यहाँ पर कुछ ऐसे साइन भी मुझे मिल रहे हैं, और वो पैशन हो आपका, कोई भी पैशन हो सकता है यहाँ पर, ज़्यादातर तो मुझे यहाँ पर ये दिखाई दे रहा है, लेकिन आपका पैशन कोई भी हो सकता है। यहाँ पर पैशन को लेकर के है। और यहाँ पर मुझे ऐसा भी दिखाई दे रहा है गाइस कि आप योगा वगैरह करते हो, बहुत ज़्यादा जिम वगैरह जाते हो। यहाँ पर आप मेल फीमेल कोई भी हो सकते हैं मेरे व्यूवर्स। आपके लिए जो है ये ऐसा सोच रहे हैं कि इसको किसी तरह से तबाह किया जाए। यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहे हैं और मुझे यहाँ पर ये दिखाई दे रहे हैं गाइस कि आपके पर्सन चेंज तो हो रहे हैं, आपके पर्सन को यूनिवर्स कुछ दिखा तो रहा है, लेकिन आपके पर्सन उसके ऊपर ट्रस्ट नहीं कर पा रही हैं। देखिए पूरा क्लाउडी क्लाउडी हो रहा है यहाँ पर, ठीक है, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरह से जो है ये इनको ऐसा लगता है कि अगर इनके बच्चों को कंट्रोल किया जाए ना तो ये चाबी हमारे हाथ में आ सकती है। आपके बच्चों के ऊपर सीधा निशाना मुझे दिखाई दे रहे हैं कि आपके बच्चों के ऊपर अब की बार का निशाना साधने वाले हैं ये लोग। और मुझे यहाँ पर ये दिखाई दे रहा है कि इनमें आपके पार्टनर भी शामिल है। और मुझे यहाँ पर ये दिखाई दे रहा है कि वो ये सोचते हैं कि इनके बच्चों को कंट्रोल किया जाए तो सब कुछ अपने आप सही हो जाएगा, यानी कि आप मेरे व्यूअर्स का सहारा ही आपके बच्चे हैं और उनके ऊपर इनका निशाना आपकी बार फुल एंड फाइनल है, ठीक है। इसलिए आप ऐसे लोगों से दूर रहें, अपने बच्चों को भी इनसे दूर रखें। कुछ खाने पीने की चीजें इनके द्वारा दी गई हों तो उनको बिल्कुल भी ना खाएं। यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है गाइस कि आप उनके पास अपने बच्चे ना छोड़ें। यहाँ पर चांसेस मुझे ऐसे दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है गाइस कि उनको ऐसा लगता है कि इसको जस्टिस चाहिए, इसको हम देंगे जस्टिस, कैसा जस्टिस होता है, इनको, इसको हम सुकून से जीने देंगे। यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है गाइस कि आपकी इंट्यूशन काफ़ी स्ट्रांग है और आप इनको बार बार बताते होंगे कि हम लोग सोलमेट हैं या फिर ट्विन फ्लेम जर्नी पर हैं या फिर जो है हम एक अच्छे कपल हैं, हम पिछले जन्मों में साथ थे, इस तरह से। और आपकी इंट्यूशन आपको गाइड करती है, उसका आप कभी सुनते नहीं है, कम सुनते हैं, इसलिए आप अपनी इंट्यूशन को जरूर सुना करेगा इसकी आपकी इंट्यूशन आपको कुछ ना कुछ तो गाइड करती है। यहाँ पर ये लेडी है ना, खून की खाट है ये लेडी, ठीक है। यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि इसकी वजह से ही आपकी लाइफ खराब हुई है और कुछ लोगों के लिए अदर पर्सन थर्ड पार्टी है जो ये का, काफी जो है अफर्मेशन का यूज करती है, ठीक है। यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि ये आपके पर्सन को अपनी लाइफ में पाना चाहती है। ये गलत रास्ते पर तो खुद तो है ही, आपके पर्सन को भी गलत रास्ते पर डालना चाहती है। मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि क्योंकि इसको पता है कि आपके पर्सन इनके बहकावे में आ सकते हैं इजीली, इसीलिए जो है ये आपके पर्सन के ऊपर नजर रखती है। ये लेडी कोई भी हो सकती है। यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि या तो वर्क प्लेस पर हो सकती है या आपके आसपास ही कोई लेडी ऐसी हो सकती है, हो सकता है आपको पता भी हो। यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि सबका निशाना आप और आपके बच्चों के ऊपर है। जिनके बच्चे नहीं है उनके आपके ऊपर है और जिनके बच्चे हैं ऑलरेडी उनको कंट्रोल करने की अब की बार इनकी पूरी प्लानिंग है। यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है गाइस कि उनको ऐसा लगता है कि इसने तो हमारे से छुटकारा पा लिया है, ये तो हमारे से हो सकता है कि आप लॉन्ग डिस्टेंस पे रहते हो या तो आप अपने जॉब वगैरह में रहते हो या फिर अपने मायके या फिर आपने अपना कोई घर शिफ्ट कर लिया हो या किराए पर ले लिया हो या कुछ ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि अदर सिटी अदर कंट्री रहते हो। कुछ लोगों का मुझे यहाँ पर ये भी दिखाई दे रहा है। लेकिन गाइज मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि कुछ न कुछ तो ये जादू टोना करवाना चाहती हैं कि आपके बच्चों को कंट्रोल करने की और आपको कंट्रोल करने की पूरी प्लानिंग यहाँ पर मुझे दिखाई दे रही है। और यहाँ पर आपको वो बहुत ही अच्छा पर्सन तो देखते हैं कि आप तो सबको यूं ही बांटते फिरते हैं हर चीज़, चाहे वो कुछ भी कह दे आप उनके लिए रेडी हो जाते थे। हो सकता है कि उनको ऐसा लगता है कि ये तो ऐसे ही बहकावे में आ जाएगा या आ जाएगी, इसको तो कोई मतलब वो नहीं है, कभी भी हम इसको अपने कब्जे में कर सकते हैं। लेकिन इनके बच्चों को कंट्रोल कर लिया तो ये तो अपने आप ही हमारे कंट्रोल में आ जाएगी, ठीक है। या आप मेल फीमेल कोई भी हो सकते हैं, ठीक है। मुझे यहाँ पर ये दिखाई दे रहा है गाइस कि आप काफी टाइम से ये कह रहे होगे कि मेरे साथ अन्याय किया है, मेरे साथ अन्याय किया है, मुझे जस्टिस चाहिए। तो यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है गाइस कि अब इन्होंने प्लानिंग कुछ और बनाई है कि आपकी बजाय आपके बच्चों को कंट्रोल किया जाए या फिर आप अकेले हैं तो आपको कंट्रोल किया जाए। यहाँ पर जादू टोने का प्रयोग मुझे दिखाई दे रहा है और उनको ऐसा लगता है कि ये चाबी एक बार हमारे हाथ, हाथ में आ जाए ना तो सब कुछ ठीक हो जाए, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। और हो सकता है कि आपको विजन भी दिखा हो। यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपकी इंट्यूशन काफी स्ट्रांग है, आपकी इंट्यूशन कुछ बता भी रही हो, ठीक है। यहाँ पर ये सोच रहे कि ये हमारे कंट्रोल से बाहर हो गया है या बाहर हो गई है, अब इसको कंट्रोल तो हम ऐसे कर नहीं सकते हैं, इसलिए वो कुछ जादू टोने का प्रयोग कर सकती हैं, ऐसा भी मुझे दिखाई दे रहा है। तंत्र मंत्र का प्रयोग करने की पूरी प्लानिंग यहाँ पर मुझे दिखाई दे रही है, इसलिए आप सावधान हो जाएं और किसी के साथ लड़ाई झगड़ा नहीं करना है। आप अपना बचाव करिए, ठीक है। आप ये नहीं कि रीडिंग देखिए और आप जा करके उनसे लड़ाई करने लग जाएंगे। ये पता नहीं किसकी रीडिंग है और किसके साथ रेजोनेट होगी। आ, मेरे बहुत सारे व्यूवर्स हैं जो इस रीडिंग को देखती हैं, तो ये अगर आपकी कुछ सिचुएशन ऐसी लग रही है आपको कि आप उनसे अलग हो गई हैं और वो बुजुर्ग हैं और हो सकता है उनकी तबीयत खराब हो और वो आपसे बहुत ज़्यादा जेलसी रखती हो, आपके पर्सन भी आपसे बहुत ज़्यादा जेलसी रखती हो, तो ये रीडिंग उनके लिए है और ज़रूरी नहीं कि सभी के साथ रेजोनेट हो, ठीक है। और बार बार आपकी लाइफ में ऑन ऑफ रहते हो, आपके पर्सन लड़ाई झगड़ा बहुत ज़्यादा रहता हो, आपको बिल्कुल इंपॉर्टेंस नहीं देते हो, ये सिचुएशन मुझे ऐसी दिखाई दे रही है कि ऐसे लोगों की जिनके मदर इशू ज़्यादा है, ठीक है, कोई लेडी का इशू मुझे यहाँ पर ज़्यादा दिखाई दे रहा है, फिर मदर हो सकती है, भाभी हो सकती है, कोई ननद हो सकती है या फिर कोई अदर पर्सन भी हो सकता है। लेकिन मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि ये जो अदर लेडी है ये भी आपके पर्सन को कंट्रोल करने की पूरी प्लानिंग है इसकी, कि इसको जो है कुछ ना कुछ तो आपके पर्सन को ये खिला सकती है, मुझे यहाँ पर ये दिखाई दे रहा है। यहाँ पर मुझे ऐसा भी दिखाई दे रहा है इसकी काफी जो है ये लॉ ऑफ अट्रैक्शन का यूज कर रही है, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है, ठीक है। यहाँ पर आप लोगों की लाइफ में कमिटमेंट इशू बहुत ज़्यादा है, मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि कमिटमेंट की वजह से आप लोगों की लाइफ में प्रॉब्लम्स चलती रहती हैं, क्योंकि आपके पर्सन आपको तो कमिटमेंट जब देंगे ना जब उनकी लाइफ में कोई जगह खाली होगी, क्योंकि इस पर्सन के पास बहुत ऑप्शन है, आपको आपको तो तभी प्रायोरिटी मिलेगी ना जब इसके दिल की जगह खाली होगी। तो यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि इस पर्सन को जो है आपसे कोई लेना देना नहीं है, सिर्फ ये आता भी होगा तो आपकी एनर्जी को सक करके चला जाता होगा और ये कहीं ना आपको जस्टिस देने वाला मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आप उनसे जस्टिस मांगते होंगे कि आपके पेरेंट्स ने ऐसा किया मेरे साथ में, आपने ऐसा किया मेरे साथ में, या अदर पर्सन के साथ मिल करके आपने मेरे साथ ऐसा किया। मतलब कहने का मतलब है कि यहाँ पर कोई जस्टिस नाम की चीज़ मुझे नजर नहीं आ रही है, ठीक है। जस्टिस का कार्ड जरूर है, आप ये सोचें कि भाई कार्ड आ गया, नहीं, यहाँ पर आपके खिलाफ तो साजिश रची जा रही है। यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपके पर्सन भी ऐसा कह रहे हैं कि भाई मैं चेंज तो हो रहा हूँ, पता नहीं मेरे अंदर क्यों चेंज आ रहे हैं, लेकिन मुझे समझ नहीं आ रहा है कि ये वाकई में ही मेरा पार्टनर जो है मेरा ट्विन है या मेरा सोलमेट है या मेरा कार्मिक पार्टनर है। इसको खुद डाउट है, क्योंकि आप लोगों की लाइफ में बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़ा रहता है इसी वजह से, क्योंकि आपके कर्म है इनके साथ में, जिसकी वजह से ये सब कुछ होता है, ठीक है। अगर आपकी इंट्यूशन आपको बताती है कि आपका ये ट्विन ट्विन फ्लेम है तो ये जरूर ट्विन फ्लेम है, लेकिन जरूरी नहीं कि उसके साथ में, और अगर ये सोलमेट है तो सोलमेट है ही, ठीक है। तो जरूरी नहीं कि बिल्कुल प्यार ही प्यार भरी बातें हों हर जगह, ये कर्मा है इसके साथ में। देखिए मैं पहले बता चुकी हूँ और अभी बता रही हूँ कि एक इंसान पूरी जिंदगी में पता नहीं कितने कितने लोगों के साथ मुंह मारता फिरता है, ठीक है, बुरा मत मानना मेरी इस बात का। वो कितना लोगों के साथ में जो है वादा करता है, पता नहीं कैसे कैसे लोग होते हैं। अब आप मेरे व्यूअर्स सही हैं तो इसका मतलब ये थोड़ी है कि सभी सही होंगे, ठीक है। उसने कभी किसी के साथ वादा किया होगा, वो वादा निभा रहा है, ठीक है। आप यहाँ इंतजार कर रहे हैं कि भाई वो मेरा पार्टनर आएगा आएगा आएगा, उसके दिल में कोई और ही है, ठीक है। तो आप क्या जबरदस्ती उसके दिल में थोड़ी बैठ सकते हैं? नहीं बैठ सकते। और किसी को जबरदस्ती अगर कंट्रोल किया तो फिर अगले जन्म में भुगतना भी पड़ेगा, इस जन्म में भी और अगले में भी, क्योंकि वो आकर के पे नहीं देगा आपको। अगर वो आपकी लाइफ में नहीं लिखा है, अगर वो आपको सुकून नहीं देना चाहता है, यानी कि आपकी किस्मत में वो है ही नहीं, और जोर जबरदस्ती से हो सकता है आपने मांग लिया हो उनको, तो ये पर्सन आपको खुशी कहाँ से देगा, क्योंकि इसके दिल में तो और ही कोई चल रहा है। आप जबरदस्ती इसके गले पड़ गए। हो सकता है इसने बड़े खुश होकर के आपसे शादी भी की हो, तब बताया हो कि मैं आपको मैं बहुत चाहता हूँ, ये करता हूँ, वो करता हूँ, लेकिन ये पहले से ही ऐसा है। ये आपका पर्सन तो आपकी शादी से पहले का ही ऐसा है, इन्वॉल्व है थर्ड पार्टी में, ठीक है। ये उन लोगों की रीडिंग है ये। अब आपको क्या करना चाहिए? आपको यूनिवर्स ने किसी स्पेशल काम के लिए भेजा है, मैंने बताया आपके लिए गाइडेंस, उस गाइडेंस को आप फॉलो करिए। आपको विजन दिखता होगा, आपको कोई सिंक्रोनिसिटी होती होगी, आपको कुछ ना कुछ तो ऐसा इंडिकेशन मिला है, क्योंकि यूनिवर्स ये कह रहा है कि आपको पहले से पता है वो क्या काम करना है आपको। आप इस प्यार के चक्कर में पड़ने के लिए नहीं आए, क्योंकि ये तो पहले रिजर्व है। आपको अपने सोल के पर्पस पर ध्यान देने की जरूरत है, उसको कंप्लीट करना है। इसके ऊपर से ध्यान हटा लीजिए, इसके लिए आप दुखी मत होइए, सेल्फ लव करिए, अपनी लाइफ पर ध्यान दीजिए, अपनी हेल्थ पर ध्यान दीजिए। यूनिवर्स ये कह रहा है कि एंजल्स आपके सपोर्ट के लिए रेडी हैं, आप उनसे हेल्प ले सकती हैं, ठीक है। तो ये अब रीडिंग आपको क्लियर हो गई होगी। अब भी मैं देखती हूँ कि वाकई में ये पर्सन सोच क्या रहा है आपके लिए, ठीक है। चलिए उसकी ट्रू फीलिंग देख लेते हैं कि ये पर्सन आपके बारे में क्या सोच रहा है, इसके दिमाग में क्या चल रहा है। हम्म, वाह, देखिए टू ऑफ वैंड्स, दोहराई पर खड़ा है आपका पार्टनर, ठीक है। यहाँ पर दिखाई क्या दे रहा है आपके पर्सन के, पहले मैं साइन बताना चाहूँ तो आपके पर्सन जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस हो सकते हैं, मिथुन, तुला और कुंभ हो सकते हैं, या फिर पाइसेस, कैंसर, स्कॉर्पियो यानी कि मीन, कर्क, वृश्चिक राशि, या फिर टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न यानी कि वृषभ, कन्या और मकर राशि। बहुत स्ट्रॉन्ग साइन मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं।
देखिए, खून की खाट तो मैंने बताया था ना, वो लेडी है, तो किसी की में लेडी हो सकती, किसी में जेंट्स हो सकता है। ये पर्सन है आपकी लाइफ का रोड़ा। इस पर्सन ने, ये आपके पार्टनर के भैया भाभी हो सकते हैं, उनके आ, मतलब उनके फादर मदर हो सकते हैं, ठीक है। ये कोई भी पर्सन है, आपको ऑलरेडी पता है कि ये पर्सन आपकी लाइफ को बर्बाद कर रहा है। ये है जो जोंक बन करके आपको खोखला कर रहा है, मतलब जैसे कहते हैं ना, जोंक चिपक जाता है तो खून पी करके पीछा छोड़ता है, इस तरह से ये ये इंसान जोंक है एक, ठीक है। यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है गाइस कि ये पर्सन जो है ये आपकी लाइफ में कमिटमेंट देने के लिए आपके पर्सन को परमिशन नहीं दे रहा है। आपकी लाइफ में जब तक कमिटमेंट नहीं मिलेगा, मैंने पहले भी बताया आप लोगों को, ये पर्सन कोई भी है, ये आपके पर्सन की लाइफ से आउट नहीं होगा तब तक आपको कमिटमेंट नहीं मिलेगा। हाँ, आप रो रहे हैं, दुखी हो रहे हैं, हार्ट ब्रेक हो रहे हैं, यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहे हैं बहुत ज़्यादा पेन में हैं, और यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपके पर्सन भी पेन में हैं, ठीक है। आप एक दूसरे को बहुत सुनाते हैं, एक दूसरे को के ऊपर कटाक्ष करते हैं। यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि ये पर्सन ने आपके साथ में एक नई जीवन की शुरुआत तो की थी, ठीक है। यहाँ पर फूल का कार्ड है, लीप ऑफ फेथ लेना चाहता भी है ये पर्सन, ठीक है, लेकिन यहाँ पर ये पर्सन है, इसकी वजह से आपकी लाइफ में तबाही हो रही है। ये पर्सन नहीं परमिशन दे रहा है आपके पार्टनर को, और इधर से आप भी अब क्वीन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी में आ गए कि बस अब और नहीं, मुझे तुम्हें और बर्दाश्त नहीं करना है। कहीं ना कहीं ये पर्सन आपकी विश फुलफिलमेंट भी है, और आपके पर्सन भी यही सोच रहे हैं कि आप उनके विश फुलफिलमेंट हैं। वो आपके साथ में एक नई शुरुआत करना भी चाहती हैं, लीप ऑफ फेथ लेना भी चाहते हैं और चांस मांग रहे हैं। लेकिन यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है गाइस कि ये पर्सन है जो आपके पार्टनर को गलत गाइड कर रहे हैं। आपके पर्सन झूल रहे हैं, अपने फैमिली मेंबर्स हो सकते हैं, यहाँ पर ये दिखाई दे रहा है, या फिर कोई जॉब करियर में भी झूल रहे हैं, मतलब जगल कर रहे हैं, समझ ही नहीं आ रहा है कि करना क्या है। आपके पर्सन को ये समझ नहीं आ रहा है कि इस पर्सन से छुटकारा कैसे पाया जाए, ठीक है। और कुछ लोगों के पार्टनर अदर थर्ड पार्टी के साथ ही फंसे हुए हैं। आपके पर्सन को इतना ज्यादा स्ट्रेंथ चाहिए, इतना ज्यादा स्ट्रेंथ चाहिए कि इनसे छुटकारा पाने के लिए, और वो आपके पर्सन के पास है नहीं। देखिए यहाँ पे स्ट्रेंथ का कार्ड आया है, ठीक है। अगर वो ऐसा कर लेते हैं, मैंने पहले ही बताया, अगर वो ऐसा कर लेते हैं तो इस पर्सन से छुटकारा मिल सकता है। वो नहीं करेंगे तो ये चलता रहेगा ड्रामा आपकी लाइफ में ऐसे ही। आपके पर्सन बुजदिल है, वो आपके सामने तो चपर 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 करते होंगे या करती होंगी, लेकिन वो उनके सामने उनकी बोलती बंद हो जाती है। यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि दुखी तो दोनों ही हैं, आप भी हैं और आपके पर्सन भी दुखी हैं। वो कहते हैं मेरा हार्ट ब्रेक हो गया है, आप कहते हैं मेरा हार्ट ब्रेक हो गया है। मेन यहाँ पर ये पर्सन है और ये कमिटमेंट है आपकी लाइफ में। अगर ऐसा है तो ये रीडिंग आपके लिए है।
एक दूसरे को आप बेहद प्यार करती हैं, बेहद चाहते हैं, हर चीज करने के लिए रेडी हैं, यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है। लेकिन इनके फैमिली मेंबर्स है ना, ये सब कुछ करने नहीं देना चाहते हैं। यहाँ पर हो सकता है फाइनेंशियल स्टेटस इक्वल ना हो, या कास्ट रिलीजन अलग हो आप लोगों का, या फिर आपकी, आप लोगों की लैंग्वेज अलग हो। यहाँ पर ज़्यादातर तो मुझे फाइनेंशियली स्टेटस इक्वल ना होने की वजह से भी कुछ लोगों का केस दिखाई दे रहा है, या फिर लैंग्वेज भी अलग हो, आप, आप अदर कंट्री से हो सकती हैं, ऐसा मुझे दिखाई दे रहा है गाइस। इसी वजह से शायद आप लोगों की लाइफ में इतनी सारी प्रॉब्लम्स चल रही हैं, क्योंकि इनके फैमिली मेंबर्स ने आपको एक्सेप्ट नहीं किया है। तो ये वाली स्टोरी आपकी लाइफ में चल रही है, ठीक है। चलिए और देखते हैं। हम्म, आपको यूनिवर्स ये कहना चाह रहा है कि अगर आपको ये पर्सन चाहिए तो आप लॉ ऑफ अट्रैक्शन का यूज करिए, ठीक है। आपका रिलेशनशिप जो है वो जरूर ग्रो करेगा। आप विश मांगिए, यहाँ पर यूनिवर्स ये कह रहा है कि आप विश मांगिए, ठीक है। यहाँ पर आपके लिए यही है, और जैसे ही आप विश मांगेंगे तो आपकी सारी खुशी आपको मिल जाएंगी। यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आप बहुत परेशान हो रहे हैं, रातों को सो नहीं पा रहे हैं सोच सोच करके कि सब क्या होगा मेरी लाइफ में आगे, मेरा फ्यूचर क्या होगा, क्या मेरा फ्यूचर जो है सेफ है, क्या मैं सेफ हूँ, क्या मेरी लाइफ में आगे कुछ होगा भी कि नहीं होगा। आप अपने बच्चों के साथ में ऐसा सोचते रहते हैं रात दिन, जिनके बच्चे नहीं हैं तो आप अकेले सोचते रहती हैं। और मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि आप जो है रात को ठीक से सो भी नहीं पाती हैं, यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। आपको ऐसा लगता है कि अंदर ही अंदर आपको कुछ खाए जा रहा है, आपको ऐसा लगता है कि मेरी ज़िंदगी का सुकून ही कहीं चला गया है। आप अपने आप को हील भी करते रहते हैं, अपने आप को समझाते रहते हैं, आप अपने आप को सांत्वना देते रहते हैं कि भाई कभी तो सब कुछ ठीक होगा, कभी तो सब कुछ ठीक होगा, लेकिन ठीक होने का नाम ही नहीं ले रहे। यहाँ पर कुछ सिचुएशन मैंने बताई कि यहाँ पर थर्ड पार्टी का चक्कर ज़्यादा है, इसी वजह से आपकी लाइफ में ये सब कुछ नहीं हो रहा है। और आपके पर्सन को यूनिवर्स सपोर्ट करेगा और आपके पर्सन भी वहां से हिम्मत करके बाहर निकलेंगे, तभी सब कुछ होगा यहाँ पर। क्योंकि मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है गाइस कि बहुत स्ट्रेंथ चाहिए। अभी तो आपके पर्सन वहां पर मेमने बने हुए हैं, भेड़ की तरह, भेड़ मेम मेम करके आगे पीछे घूमती है ना, इसी तरह से आपके पर्सन उनके आगे पीछे घूम रहे हैं। तो ये थी गाइस आपकी reading. I hope guys reading आपसे रेजोनेट हुई हो। रेजोनेट हुई तो प्लीज लाइक जरूर किया करें ताकि और लोगों के पास भी ये रीडिंग पहुंचे, ठीक है। और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.